दवला मेटिक क्षेत्र के जरुरत मन्द लोगों को चावल और गेहु मिलने से पड़ी सर के नागरी को ने माना शुक्रिया लोगडाउं के कारण खाने के लिए गरीब लोग मोताज हुए है दवला मेटिक क्षेत्र ट्रांस्पोर्ट क्षेत्र होने से यहाँ पर सेक्ड कामगार लोग आज भी भूके है इन लोगों को दवला मेटिक के उपसर पंच गजानन रामेकर ने अपने निवास पर 1500 किलो अनाज इखटा कर मुहिम चलाई जरुरत मंदु को खाना मिलने के लिए दवला मेटिक के उपसर पंच गजानन रामेकर प्रयास कर रहे है पुद्वार को करीबन 1500 किलो अन्नधान्य का वितरन किया गया जिसमें चावल के 44 किलो की पैकिंग कर 1300 लोगों को विधायक समीर में के इवन आगपुर ग्रामिन के तैसिलदार मोहंटिक ले इनके हाथों वितरित किया गया इस अभियान में दवला मेटिक के सभी लोगों को सयोग की अपिल रामेकर इन्हों ने की है लोगडाउन खुलने तक लोगों को घरों में ही रहने की विननती भी की गई संतुष पाठक प्रदिप्रोक्डे अजय जैस्वाल निलेश भुयार कर न्यानेश्वर मोगर कर राम लगर रूशी भाग कापिल दरसिंगर ने इस धान्य वितरन के लिए सयोग दिया गरिबों को धान्य मिलने से उनके चेहरों पर खुशिया दिखाई दी अब लोगडाउन तक उन्हें दो रोज की रोटी मिलने की उमीद पूर नहीं होने से अब घरों के बाहर न निकलने की कसम गरिबो लिली धान्य देने वाले कारिकरताओं के भी आभार माने आणि अजुन एक महत्वाची बाब या ग्राम पंचाच्चा सर्ग्या संबन्य सदस्यां नी सर्पंच उपसर पंच नी घितली है कि प्रत्य घरा मदे ते सानिटाइजर वाटना रहे आज पासुन्त जी सुरुवात होना रहे आशा वरकर चा माध्यमातन ते सानिटाइज आपन पूर्ण हिंदुस्तानना निरोगी कसठेव यह चा साथी मला मदत करा त्यानि मित्य आट टार्किला आट चारला आपन हनुमान जेंतिनी मित्य गरुजुलोकान्ना धन्याचे वाटप करन्या करता परिसरा मदिल माझे मित्रमंडड़ी यांचा मदतीने हनुमान जे तिकले यांच्या हसते शुरू केले असुन वो उर्वरित धन्य वाटप अपले परिसरातिल कारे करते यांच्या सहकार्याने पूर्ण केले वो गोर गरीब जन्चला याचा फायदा मिलाला वो यह जे धन्य होते है आपन सरकारी नसुन यह आपले मित्रमंडली चा मदतिने गोडा करू केले असुन पंचान कट्टे भंजेश 15 किंट्रल धन्य आज आपन वित्रित केले ले आहे वो गर्जू लो करना मदतिने चा सपोर्ट केले लाहे इन बीसे न न्यूस के लिए वाडी से सुनिल शेटी के साथ अभिशेक पांसी के रेपोर्ट